क्या आरजेडी का दामन छोड़ के बीमा भारती एक बार फिर से nitish kumar के साथ आने वाली हैं? क्योंकि nitish kumar से मिलने के लिए बीमा भारती विधानसभा पहुंच गई और जाके उनसे मिला, उनसे बातचीत किया। क्या कुछ हुआ है इसके बारे में बताऊंगा और आपको यह भी बताऊंगा कि क्या आरजेडी का दामन छोड़ के बीमा भारती nitish kumar के साथ चली जाएंगी। lalu yadav को अपने पिता के तौर पे बताती तो हैं, लेकिन अगर देखा जाए तो बीमा भारती के दिल में अभी भी nitish kumar हैं। पूरी जानकारी क्या है, पूरा खबर क्या है, इससे हम आपको रूबरू कराएंगे, लेकिन उससे पहले मेरा नाम है रजत और आप देख रहे हैं Janta Junction. रुपौली उपचुनाव में मिली करारी हार के बाद कहीं ना कहीं दोष प्रत्यारोपण का जो सिलसिला था वो लगातार चल रहा था। बीमा भारती ने nitish kumar को लेके भी कई सारी बातों को कहा था, nitish kumar के ऊपर कई सारे तंज को भी कहे थे। इसके अलावा nitish kumar ने भी बीमा भारती के लिए कई ऐसे शब्दों का प्रयोग किया था जिसे सुनने के बाद ऐसा लगा था कि बीमा भारती और nitish kumar अब कभी एक नहीं हो सकते। ऐसा लगा था कि बीमा भारती और nitish kumar के रास्ते अलग हो चुके हैं। इसी बीच एक खबर आ रही है जहां पे बीमा भारती nitish kumar से मिलने विधानसभा पहुंच गई, उनसे जाके मिला, बातचीत किया और जब मीडिया ने पूछा कि आखिरकार मिलने का कारण क्या है तो उन्होंने बोला कि क्षेत्र में कुछ घटनाएं हैं, कुछ बात है, उसी को लेके मैं nitish kumar जी से डिस्कस करने चली गई थी। वो सबके मुख्यमंत्री हैं, लेकिन सिर्फ इतना ही वजह है या फिर बीमा भारती पाला बदलने वाली हैं। वो समझ गई हैं कि जब तक nitish kumar उनके साथ थे तब तक तो जीत जो थी उनके साथ थी, लेकिन जैसे ही उन्होंने nitish kumar का दामन और साथ छोड़ा वैसे ही उन्होंने हार का स्वाद चखा। पहली बार उन्होंने 2024 में जब वो लोकसभा का इलेक्शन लड़ रही थी पूर्णिया से, वहां पे उन्हें करारी शिकस्त मिली थी, वहां पे पप्पू यादव निकल गए थे। और उसके बाद दूसरी बार उनको हार का स्वाद चखना पड़ा शंकर सिंह के हाथों, जहां पे कहीं ना कहीं उनको बहुत तीसरे नंबर पे वो रह गई थी और बहुत मुश्किल से वो अपना साख बचा पाई थी। वहां पे तीसरा नंबर पे खिसक के चली गई थी। दूसरे नंबर पे कलाधर मंडल थे, जो मंडल वोटर थे वो भी बीमा भारती का साथ छोड़ चुके थे और ये बात भली भांति बीमा भारती समझ गई थी। और यही वजह है कि nitish kumar से एक बार फिर से मिलने की खबर जो है वो इतना तूल पकड़ रहा है और इसी वजह से जितने भी राजनीतिकार हैं वो ये कयास लगा रहे हैं कि हो सकता है बीमा भारती ये सब कुछ समझ चुकी हैं और हो सकता है एक बार फिर से वो lalu yadav, tejashwi yadav का दामन छोड़ के nitish kumar के साथ चली जाएं, क्योंकि आने वाले विधानसभा चुनाव में आगे क्या होगा, रुपौली से आरजेडी उन्हें टिकट देगी या नहीं देगी, लेकिन उससे पहले अगर वो jdu के साथ जाती हैं तो हो सकता है जो मंडल वोटर जो उनसे अब नाराज हो चुके हैं वो इनके साथ आ जाए, वो इनके पास आ जाए। हालांकि जब वो न्यूज़ फोर नेशन को इंटरव्यू दे रही थी तो उनके घर में अभी भी nitish kumar के साथ उनकी कई तस्वीरें लगी हुई है, उनके घर में अभी भी nitish kumar की फोटोएं लगी हुई हैं और ये बात बताता है कि nitish kumar से वो जो दूरियों की खबर आ रही थी बीमा भारती की, वो उतनी ज्यादा है नहीं जितनी दिखाई जा रही थी। और इसी बीच जब बीमा भारती जाके nitish kumar से मिल लेती है और जब पूछा जाता है कि वजह क्या है मिलने का, तो बस क्षेत्र की कुछ समस्याएं बता देती हैं। ये बात बताता है कि आने वाला विधानसभा चुनाव जो है कई बातों को के तरफ इशारा कर रहा है और बीमा भारती जो है हो सकता है कि आगे चल के पाला बदल लें और nitish kumar के साथ चली जाएं और इस बार का चुनाव जो है वो jdu के सिंबल के साथ लड़े। मतलब ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं, जितने भी राजनीतिकार हैं, रणनीतिकार हैं, वो इस बात के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। आपको क्या लगता है, क्या बीमा भारती आरजेडी का दामन छोड़ के nitish kumar के साथ चली जाएंगी? क्या tejashwi yadav जिन्हें वो बड़ा भाई बता रही थी, वो अब बड़ा भाई और बहन का रिश्ता टूट जाएगा और वो रिश्ता जो सदियों से चला आया, दशकों से चला आया nitish kumar और बीमा भारती का, वो एक बार फिर से कायम हो जाएगा? आप कमेंट कीजिए, अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।